वन्राज को लगा शौक अनुजानुपमा की शादी क्या है आज के एपिसोड में खास आईए जानते हैं काविया ने शाहाउस अपने नाम कर बाजी पलट दी और सभी को शौक कर दिया है और इस बात का सबसे ज्यादा सदमा वन्राज को लगा है कि काविया ने इतनी गंदी चाल चली पूरे परिवार के सामने काविया ने बापुजी पर गंदे इल्जाम बापर कीचड उचाला इतना ही नहीं तोशू से लेकर किंजल, समर, पाखी और डॉली तक को बुरा भला कहा काविया ने सब को ये भी वताया की, घर अपने नाम करवाने का आइडिया उन्हें राखी यानि किंजल की मम्मी ने दिया अनुपमा ने भी काविया की बोलती बंद की, ये कहकर कि हम सब ने जरूर गलती की है पर किसी ने किसी को धोका नहीं दिया, किसी ने कभी भी चोरी नहीं की, जैसा काविया ने की है वही आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि बापु जी अनुपमा से ये कहते हैं कि अनुच का तेरे जिन्दगी में आना कानहा जी का इशारा है, अनुच को अपने दिल में आने दे बापु जी के ये वाते से उन अनुपमा सोच में पढ़ गई है अब लगता है बापो जी बाप होने के फर्ज निभाएंगे और अनुपमा का कन्यादान भी करेंगे आपको क्या लगता है कि क्या अनुपमा को अनुच का हाथ ठाम लेना चाहिए आपकी राए हमें कॉमन सेक्शन में जरूर बताएए टेलिविजन की सारी ताजातर इन खबरों के लिए देखते रहे टेली मसाला और फालो करें हमें फेस्बुक और इंस्टेग्राम पर